नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. नवरात्र का छठा दिन maaKatyayni की आराधना की जाएगी और maaKatyayni जो बृहस्पति से भी संबंध रखती हैं और शुक्र का भी आंशिक रूप से इनसे संबंध है, यानी आप अपने गुरु जो महिलाओं के विवाह के कारक हैं और शुक्र जो जीवन में आनंद देने वाले हैं, जो वैवाहिक सुख देते हैं, तो दोनों को ही अगर मजबूत करना चाहते हैं, यानी आप चाहते हैं कि शीघ्र विवाह हो, आप चाहते हैं आपका वैवाहिक जीवन अच्छा हो, तब ऐसे में maaKatyayni को हल्दी का विशेष उपाय करके मना सकते हैं। क्या करेंगे? शाम के समय यानी गोधूली बेला में आपको आराधना करनी है। स्नान कीजिए, स्वच्छ पीले या लाल वस्त्र धारण करें। अगर आप बालिका हैं, आपका विवाह नहीं हो पा रहा है, यहाँ तक कि अगर कुंडली में विवाह के योग नहीं हो तो भी माँ की कृपा से आपका विवाह हो जाता है। इसलिए विश्वास बनाए रखें और एक छोटा सा उपाय करें। तो माँ के सामने आप बैठिए, माँ को पीले पुष्प, पीली मिठाई अर्पित करें। इसके बाद माँ को आप ये सभी चीज़ें अर्पित करने के बाद हल्दी की गांठ तीन लेनी है। याद रखिए, तीन हल्दी, पीली हल्दी की गांठ, पीली हल्दी की गांठ आपको तीन लेकर माँ के चरणों में रख दें। माँ से प्रार्थना करें शीघ्र विवाह के लिए। और फिर आप अग-, अगर संभव हो तो एक चांदी की कटोरी या फिर मिट्टी के बर्तन में थोड़ा सा शहद अर्पित करें। माँ के सामने भोग लगाइए। फिर माँ से प्रार्थना करें कि आपका विवाह शीघ्र अतिशीघ्र हो जाए। इसके बाद एक मंत्र है, हमने स्क्रीन पे दिया है, उस मंत्र का जप जरूर करें, कम से कम 108 बार। ये शीघ्र विवाह के मंत्र है। इस मंत्र का जप करने से आपका विवाह भी शीघ्र होता है और वैवाहिक जीवन की परेशानी भी दूर हो जाती है। तो आप जब माँ की आराधना करेंगे, जब उनको आप लड्डू या पीली मिठाई का भोग लगाइएगा, बाद में ये शहद भी आपको प्रसाद के रूप में खाना है और लड्डू जितने लोग हैं सब में बांट दीजिएगा, सब मिलकर खाइएगा। माँ की कृपा पाना बहुत आसान है। शीघ्र विवाह के लिए मंत्र जप भी करना होगा, बिना मंत्र जप का आपको फल नहीं मिलेगा, कम मिलेगा। इसलिए माँ को मनाइए। आप चाहें तो 108 बार से भी ज़्यादा मंत्र जप कर सकते हैं, लेकिन हल्दी की गांठ जो है आप जब माँ को अर्पित कीजिएगा, बाद में इसको उठाकर आप अपने पर्स में रख सकती हैं, या आप चाहें तो अपने बेडरूम में जहां आप सोती हैं वहां पर भी इस हल्दी की गांठ को आप रख सकती हैं। आपकी जो मनोकामना है शीघ्र विवाह की वो पूरी होगी। मंत्र जानते हैं।
कात्यायनी महामाये महायोगिन्निधीश्वरी नंदगोप सुतंग देवी पति में कुरुते नमः। इस मंत्र का जप आपको करना है तो शीघ्र मनोकामना आपकी पूर्ण होगी। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव।